हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास थर्ड की हिंदी की जो आपकी बुक है वीणा, उसका चैप्टर नंबर टू चींटी और उसके नए शब्द, शब्दार्थ और वर्ड मीनिंग वगैरह जो भी हो सकते हैं वो सब आज हम करने वाले हैं।
सो, सबसे पहले आपके नए शब्द हैं। नए शब्द में क्या क्या है? धूप, वर्षा, दाना, इरादे, घबराना, नन्ना, बढ़ाना, पर्वत, श्रम और दिखाना। उसके बाद क्या आता है? उसके बाद है आपके शब्दार्थ। हर पल, हर पल मतलब हर समय या फिर लगातार, चलती जाती यानी कि आगे बढ़ती रहती है। श्रम, मेहनत करना, राग, गीत, सुनाती यानी कि गाती है। धूप, धूप क्या होता है? सूरज की जो रोशनी होती है उसे हम क्या बोलते हैं? गीत, सॉरी सूरज की रोशनी को धूप बोलते हैं। वर्षा यानी कि बारिश, दाना अनाज का जो दाना होता है उसे, चुनकर यानी कि इकट्ठा करके, तन, तन का मतलब शरीर, बड़े इरादे यानी कि बड़ी बड़ी इच्छाएँ, कभी नहीं घबराती यानी कि कभी भी नहीं डरती है, और पर्वत का मतलब पहाड़। उसके बाद क्वेश्चन आंसर आते हैं आपके। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, सो इसके सामने आप लिख लेंगे प्रश्न एक, उसके बाद उत्तर, उत्तर, प्रश्न। तो इस तरह से आप लिख लें तो ज़्यादा ठीक रहेगा। फर्स्ट है चींटी क्या करती है? तो चींटी हर पल चलती रहती है और श्रम का राग गाती रहती है। वह किस मौसम में काम करती है? वह चाहे धूप हो या बारिश, वह दाना चुनकर लाती है। यानी कि कोई भी मौसम हो वह हमेशा काम करती है। और इस मौसम में कौन सा आया था? धूप या वर्षा। चींटी का तन कैसा है? चींटी का तन जो है छोटा है लेकिन उसके इरादे बड़े हैं। उसके बाद है चींटी कभी घबराती है, तो कब जो है वो घबराती है आपको बताना है। सो नहीं, वह कभी घबराती नहीं है, वो कभी भी नहीं घबराती है। आ, आ, उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, चींटी पर्वत पर कैसे चढ़ती है? तो वह अपने नन्हे नन्हे यानी कि छोटे छोटे पैरों को बढ़ाकर पर्वत पर चढ़ जाती है। आगे है, चींटी काम करके क्या दिखलाती है? तो वह काम बड़े करके, कौन से काम करके दिखलाती है? वो बड़े बड़े काम करके दिखलाती है। अगर चींटी के रास्ते में कोई बाधा आ जाए तो वह क्या करती है? सो अगर उसके रास्ते में कोई बाधा आ जाए तो वो कभी भी हार नहीं मानती है और आगे बढ़ती रहती है। और इससे हमें क्या सीख मिलती है कि हमें क्या सीखना चाहिए इससे? तो हमें भी चींटी से कर्मठता, लगन और धैर्य सीखने को मिलता है या धैर्य की सीख मिलती है कि जैसे चींटी हमेशा अपने काम को लगन से लगातार करती रहती है, कभी भी नहीं रुकती है, तो उसी तरह हमें भी अपने काम को हमेशा लगातार करते रहना चाहिए। सो, ये था आपका चैप्टर। अगर इसमें कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। And that's all for today and please like, share and subscribe. Thank you.